तो जी, एंड में कुछ ऐसी दिखेगी हमारी बोट चाट सुन्दर सुन्दर बनने के बाद कि सिर्फ कुकुमबर की मदद से हम लोग बोट चाट कैसे बना सकते हैं चलो शुरू करते हैं तो चलो जी, शुरू करते हैं बोट चाट बनाना इसको बनाने के लिए 5-10 मिनट लगेंगे और ये दो लोगों के लिए इनफ है सबसे पहले हम लोग एक कुकुम्बर ले लेंगे और उसके बाद उससे बीच में से काट लेंगे ध्यान रखना, equal pieces करना उसके बाद हम लोग जो बीच का pulp होता है न जिसमें बीज अगर रहते हैं हमारे कुकुम्बर के वो निकाल देना है और कोई tension की बात नहीं है ये जो भी हम pulp निकालेंगे वो हम लोग इसके wedge राइते में यूज करेंगे तो हमारी no wastage recipe होगी ये देखो कुछ इस तरह हमारा कुकुम्बर दिखना चीए empty वाला जो बीच में से एक दम खाली हो जाए उसके बाद हम लोग एक ले लेंगे bowl और बनाएंगे wedge राइता उसके लिए जो हमारा pulp था कुकुम्बर का जो हमने कहा waste नहीं होगा वो add कर देना उसके बाद इसमें हम लोग मिला देंगे तीन चम्मच onions onions की quantity, veggies की quantity आप अपने हिसाब से edges कर सकते हैं तो ये आगया भाई onions उसके बाद हम लोग डालेंगे तीन चम्मच tomato tomato जैसा मैंने कहा आप अपनी मर्जी से डाल सकते हैं ये आगया तीसरा चम्मच इसके बाद हम लोग डालेंगे एक चम्मच धनिया यानि की coriander उसके बाद नमक स्वाद अनुसार ये करने के बाद डालेंगे हम लोग जीरा पाउडर आदा चम्मच उसके बाद चाट मसाला डालेंगे आदा चम्मच और एक चौथाई चम्मच डालेंगे black pepper और तीन चम्मच हमको डालनी है दही मैंने तो यहाँ पर सिर्फ दो तीन चीज़े लिया अब देखो आप सारे इंग्रिडेंट्स काफी जादा हेल्दी है आप चाहे तो इसमें पनीर भी मिला सकते हो तो ये रेडी हो गया हमारा वेज रायता तो अब हमने जो कुकुंबर के बीच में जो होल्स किये थे जो स्पेस रखी थी उसके अंदर हम लोग डालेंगे हमारा वेज रायता जी हाँ ये है कंसेप्ट बोट चाट का देखो कितनी अमेजिंग चाट बन रही है हमारी इतनी हेल्दी मैं बोलूँगा आप पनीर डाल सकते हो या चिकन भी डाल सकते हो उसके बीच में तो जी ये रेडी है हमारी बोट चाट तो आए होप आप सबको वीडियो बहुत ज्यादा पसंद आया होगा हमारी इजी रेशीपी बहुत ज्यादा पसंद आई होगी आए होप आप ये बनाएंगे खाएंगे और खिलाएंगे अंटिल दिन, ऐसी प्यार करते रहे, ऐसी सपोर्ट करते रहे, आपका भाई ऐसा कॉंटेंट लाता रहेगा, दिस इस तुशार दिन्वानी, साइन इन आउ